जिस जयप्रकाश विश्वविद्यालय का फोटो सोशल मीडिया पर कुछ दिन पहले इसलिए वायरल होता है क्योंकि वहां पर परीक्षा आए, देने आए छात्रों को समयाने के नीचे बैठा करके, टेंट लगा करके, टेबल लगा करके, उसके चारों तरफ कुर्सियां लगा करके एग्जाम लिया जा रहा था और एक टेबल पर 10 से 12 छात्र बैठ करके एग्जाम दे रहे थे। उस जयप्रकाश यूनिवर्सिटी का एक और क्लिप जो है अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, एक फोटो वायरल हो रहा है जिसमें जयप्रकाश यूनिवर्सिटी ने एक भारी मिस्टेक कर दिया है। ये भारी मिस्टेक कैसा है? तो जयप्रकाश यूनिवर्सिटी अक्सर जो है अंक तालिका को प्रकाशित करने में गड़बड़ करती है। जयप्रकाश विश्वविद्यालय कभी छात्रों को मैक्सिमम मार्क्स से ज्यादा नंबर दे देता है, तो कभी पास हुए छात्र को फेल बना दिया जाता है, तो कभी फेल हुए छात्र को पास कर दिया जाता है और इस कारण से हरदम सुर्खियों में रहता है। और इस बार जो है जयप्रकाश विश्वविद्यालय इसलिए सुर्खियों के केंद्र में है क्योंकि एक छात्रा को 500 मार्क्स जहां पे मिलने थे, मतलब मैक्सिमम 500 मार्क्स हो सकते थे, वहां पर 955 मार्क्स दे दिया गया है और इस कारण से अब उस छात्रा का अंक प्रमाण पत्र जो है सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। अब इसके पीछे की पूरी कहानी क्या है हम आपको बताते हैं, कौन है वो छात्रा, इन सभी चीजों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। अगर आपको ये डर रहता है कि आप परीक्षा देंगे और आपको कम अंक आएगा तो अब डरने की जरूरत नहीं है। डरने की जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि आपको छपरा के जयप्रकाश विश्वविद्यालय में आकर के एडमिशन ले लेना चाहिए। अब ये बात हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जयप्रकाश विश्वविद्यालय में आप आकर के नामांकन करवाएंगे तो आप एग्जाम देने नहीं भी जाएंगे तो हो सकता है कि आप पास कर जाएं और पास भी फ्लाइंग कलर्स के साथ, मतलब तगड़ा नंबर आ सकता है। अब ये बातें क्यों? क्योंकि जयप्रकाश विश्वविद्यालय एक छात्रा है बीकॉम पार्ट टू की, जिसका नाम शेफाली शेखर है। अब शेफाली शेखर जो है वो बीकॉम पार्ट टू की छात्रा हैं और उन्होंने हाल ही में 2022 में एग्जाम हुआ था, उसका एग्जाम दिया था पार्ट टू का, जुलाई 2023 में जो एग्जाम कंडक्ट हुआ था, और उसमें शेफाली शेखर को 500 मैक्सिमम मार्क्स जहां था वहां पर 955 मार्क्स जयप्रकाश विश्वविद्यालय के द्वारा दे दिया गया है। मतलब आप समझ लीजिए कि 455 मार्क्स जो है वो एक्स्ट्रा शेफाली शेखर को दिया गया है। अब इसके पीछे का कारण क्या हो सकता है? आपने टीवी में वो ऐड बहुत देखा होगा कि एक्स्ट्रा दो मार्क्स दे दिया जाता है कि हैंडराइटिंग बहुत अच्छा है। अब हो सकता है कि शेफाली शेखर का हैंडराइटिंग इतना ज्यादा अच्छा था कि प्रोफेसर साहब मंत्रमुग्ध हो गए हों और 455 मार्क्स एक्स्ट्रा दे दिए हों। ये जयप्रकाश विश्वविद्यालय की पहली गलती नहीं है, ऐसा अक्सर होते रहता है। कभी किसी लड़का को लड़की बना दिया जाता है तो कभी किसी को पास छात्र को फेल कर दिया जाता है, तो कभी फेल छात्र को पास कर दिया जाता है, और कभी ऐसे शेफाली शेखर को 500 की जगह 955 मार्क्स दे करके रिकॉर्ड बना दिया जाता है। अब शेफाली शेफाली शेखर को गोल्ड मेडल से भी ऊपर का मेडल जो है जयप्रकाश विश्वविद्यालय को देना चाहिए और एक मेडल तो जयप्रकाश विश्वविद्यालय को भी बनता है, क्योंकि वो जयप्रकाश विश्वविद्यालय जो अपना सेशन टाइम पर अभी तक कंडक्ट नहीं करा पाई है, जो अभी तक सेशन को कंप्लीट नहीं कर पा रही है, वो जयप्रकाश विश्वविद्यालय छात्रों के साथ इतनी बड़ी लापरवाही करती है कि छात्रों को पास छात्रों को फेल कर दिया जाता है, फेल छात्रों को पास कर दिया जाता है और उसके अलावे 500 के परीक्षा के नंबर में 955 नंबर दे करके छात्रा को जिले में और बिहार में ही नहीं, राज्य में ही नहीं, बल्कि पूरे देश और दुनिया में टॉप करवा दिया जाता है। अब जयप्रकाश विश्वविद्यालय अपने तरह का पहला यूनिवर्सिटी है जहां एग्जाम 500 नंबर का होता है और छात्र को 955 अंक मिल जाते हैं। बाकी अब आप इस चीज को लेकर के क्या सोचते हैं, जयप्रकाश विश्वविद्यालय को लेकर के क्या सोचते हैं और आपको क्या लगता है कि जयप्रकाश विश्वविद्यालय ने जो किया है ये कितना अद्भुत काम है और क्या जयप्रकाश विश्वविद्यालय के अलावे बिहार की कोई और यूनिवर्सिटी है जो इस काम को कर सकती है? तो अपनी राय कमेंट करके हम तक भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।